Welcome to my channel MSc chemistry notes. आज हम लोग डिस्कस करेंगे nitrogen cycle. तो अगर nitrogen cycle के डायग्राम को आप अच्छी तरीके से समझ लेते हैं तो आप इसे अपने लैंग्वेज में भी अच्छी तरीके से लिख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं nitrogen cycle क्या होता है। एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कोई भी लिविंग बीइंग डायरेक्टली कंज्यूम नहीं कर पाता है, इसलिए ये दो तरीके से नाइट्रेट में टूटता है। पहला स्टेप में बैक्टीरियल एक्शन के थ्रू डायरेक्टली नाइट्रेट में टूट जाता है और सेकेंड है कि केमिकल मेथड के थ्रू पहले अमोनियम सॉल्ट में टूटता है, फिर नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया के द्वारा नाइट्रेट में बन जाता है। तो कुछ नाइट्रेट है जो नेचुरल नाइट्रेट के रूप में रह जाते हैं और कुछ है जो डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया उनको फिर से एटमॉस्फेयर में भेज देते हैं और कुछ जो है फर्टिलाइजर के थ्रू प्लांट में चले आते हैं एज ए प्रोटीन। तो जब प्लांट एज ए प्रोटीन हम लोग फूड के थ्रू कंज्यूम करते हैं, एनिमल ह्यूमन बीइंग कोई भी हो, तो जब कंज्यूम करते हैं तो जब इनका डेथ हो जाता है तो तो इनका डिके होना अलग होना होना शुरू हो जाता है। तो एक एक है कि डायरेक्टली डिके होकर एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं और कुछ है कि एंजाइम एंड बैक्टीरिया के थ्रू अमोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन करते हैं, फिर डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया इन्हें फिर से एटमॉस्फेयर में भेज देते हैं। और जो प्लांट प्रेशर के थ्रू जो कंज्यूम नहीं हो पाते वो प्रेशर के थ्रू कोल का फॉर्मेशन कर लेते हैं और वो डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन के थ्रू फिर से अमोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन करके डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया उनको फिर से एटमॉस्फेयर में भेज देते हैं। और जो प्लांट ना कंज्यूम हो पाते हैं ना प्रेशर के थ्रू कोल बन पाते हैं, वो डायरेक्टली डीके होके फिर से एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं। तो यही एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन का फिर से एटमॉस्फेयर में ही आ जाना थ्रू वेरियस प्रोसेस ही nitrogen cycle कहलाता है। यहाँ पे यहाँ पे nitrogen cycle का कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये nitrogen cycle का डेफिनेशन लिखा हुआ है, ये स्टेप्स हैं जो इन्वॉल्व हुए हैं nitrogen cycle में, और ये जो स्टेप्स इन्वॉल्व हैं nitrogen cycle में उनका कुछ डेफिनेशन है वन लाइनर में। तो अगर और ये डीनाइट्रिफिकेशन प्रोसेस का डेफिनेशन है जो कि होता है नाइट्रेट जब नाइट्रोजन में कन्वर्ट हो जाता है। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.